prachin Bharat के खतरनाक हथियार, जिनके सामने खड़े होने की तो क्या सांस लेने की हिम्मत भी नहीं होती दुश्मनों की। नंबर एक, चक्रम। चक्रम एक गोल रिंग टाइप का हथियार होता है, जिसके बीच में पकड़ने के लिए एक हैंडल होता है, जिसे घुमा के या फिर फेंक कर इस्तेमाल किया जाता है। ये काफ़ी धारदार होता है, जो शत्रु को या तो बुरी तरह घायल कर देता है या मृत्यु के घाट उतार देता है। नंबर दो, Bagh nakh। Bagh nakh मतलब बाघ के नाखूनों के प्रकार का एक हथियार होता है, जो कि एक गुप्त हथियार होता है, जिसे छिपा कर उंगली अंगूठियों की तरह हाथ में पहना जा सकता है। इसके प्रचलित इससे प्रचलित एक शिवाजी महाराज का एक किस्सा बहुत उन बहुत फ़ेमस है। उन्होंने इससे अफजल खान का पेट फाड़ दिया था। इसके साथ एक खंजर भी होता है, जो कि इसे और ख़तरनाक बनाता था। नंबर तीन, गदा। ये एक बहुत भारी हथियार होता है, जो कि प्राचीन काल से Bharat में मशहूर है। इसका प्रहार इतना प्रचंड होता है कि ये हड्डियों का चूरा बना देने की क्षमता रखता है। नंबर चार, फरसा। ये भी प्राचीन काल का एक घातक हथियार था, जिसे परश, इसे परशु के नाम से जाना जाता था। पर रामायण में हमें फरसे का वर्णन मिलता है, जो कि परशुराम का हथियार था। इसका आकार एक कुल्हाड़ी के समान होता है, लेकिन यह कुल्हाड़ी से बड़ी और दो मुँह वाला होता है होता है। अगर इसे बहुत ज़ोर से मारा जाए तो यह काटने के साथ साथ किसी भी अंग को बुरी तरह से नष्ट कर सकता है। नंबर पाँच, हलादी। ये एक तीन मुँह वाला खंजर होता है, जिसके बीच में एक हैंडल और दो तरफ़ बड़े खंजर और एक तरफ़ छोटा खंजर होता है। इसके इसके, इसे चलाने वाला अगर माहिर हो तो यह बड़े से बड़े योद्धा को मौत के घाट उतार सकता है। इसका उपयोग राजपूत समुदाय के लोग सबसे ज़्यादा करते थे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक kijiye, share kijiye और channel को subscribe kijiye और अपने भाई को इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी किसी नई video में किसी नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।